pyada को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। शतरंज के खेल में जो प्यादा होता है उसे सिपाही भी कहा जाता है और इंग्लिश में The Pawn कहते हैं। और बाकी जो मोहरे होते हैं उनमें राजा को इंग्लिश में The King कहा जाता है, रानी को या वजीर को इंग्लिश में The Queen कहते हैं। ऊँट जो होता है शतरंज के खेल का उसको The Bishop कहा जाता है। घोड़ा जो शतरंज के खेल का होता है उसे नाइट कहते हैं। हाथी को शतरंज के खेल के हाथी को रूक कहा जाता है और प्यादा या सिपाही जो है वो पॉन कहलाता है। दोनों खिलाड़ियों के पास सोलह सोलह मोहरे होते हैं, जिनमें से आठ प्यादे होते हैं और कुल जो है दोनों के पास मिलाकर बत्तीस मोहरे होते हैं। हाथी, घोड़ा, ऊँट जो है वो सब जोड़े में होते हैं, यानी कि सब दो दो होते हैं, जबकि सिपाही जो है वो प्यादे जो हैं वो आठ होते हैं और राजा और रानी जो है वो एक एक होते हैं। तो इस तरीके से टोटल ये जो है सोलह मोहरे होते हैं और कुल जो है वो बत्तीस होते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।